हेलो, नमस्कार प्यारे दोस्तों। आज का टॉपिक है, आज का इस वीडियो का विषय है रिलेशनशिप्स। आज के दौर में सबसे ज़्यादा तकलीफ़, परेशानियाँ रिलेशनशिप्स में आ रही हैं और रिलेशनशिप healing बहुत इम्पोर्टेंट है। तो मैं चर्चा करने जा रही हूँ कि क्या Reiki Healing Relationships को ठीक कर सकती है या how to heal relationships through Reiki. अपनी रिलेशनशिप्स को Reiki Healing के द्वारा कैसे हम ठीक कर सकते हैं। तो ये विषय मैंने इसलिए चुना है दोस्तों कि आज के दौर में लोग बहुत ज़्यादा परेशानियों से घिरे हुए हैं, बहुत सारी स्ट्रगल से गुज़र रहे हैं, मेंटल, इमोशनल और फाइनेंशियल। और सबसे ज़्यादा तकलीफ़ में रिलेशनशिप्स हैं, क्योंकि मियाँ बीबी घर पर बैठे हैं, हस्बैंड वाइफ घर पे बैठे हैं, उनमें से एक जॉबलेस हो सकता है और क्योंकि 24 घंटे साथ आने की वजह से आपस में एक उनका जो बैलेंस था वो बिगड़ गया है, क्योंकि सिचुएशन नई है, परेशानी और चुनौतियों से भरी है। तो कृपया इस वीडियो को अंत तक देखें क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो है आपके लिए और इसको आगे ज़रूर शेयर करें उन लोगों से जो इस समय रिलेशनशिप से डील कर रहे हैं, जो इस समय परेशानियों में है, मानसिक और भावनात्मक परेशानियों से लोग गुजर रहे हैं, उनके लिए अत्यधिक इम्पॉर्टेंट है। तो पहले आते हैं कि रिलेशनशिप्स में क्यों परेशानियां आ रही हैं और उसके बाद हम चर्चा करेंगे हम कैसे हील कर सकते हैं या Reiki कैसे हील करेगी रिलेशनशिप को। तो प्रॉब्लम आ रही है हमें दो लेवल पे, कम्युनिकेशन के लेवल पे, क्योंकि एक बंदा कहता है ए, दूसरा समझता है बी, और फिर पहले वाला उसका जवाब देता है सी और दूसरे वाला करता है डी। तो कम्युनिकेशन ही नहीं हो रही, हमें समझ ही नहीं आता दूसरे बंदे का मतलब क्या है, चिड़चिड़ा हो जाता है क्योंकि सर्कमस्टांसेस ऐसे हैं कि हस्बैंड अगर पैसे से परेशान है तो उसकी खीज या गुस्सा वाइफ पे निकल रहा है और वाइफ को लग रहा है ये मुझे पर्सनली अटैक कर रहा है। तो ये चीज़ें जो हैं एक दूसरे को परेशान कर रही हैं और नौबतें इतनी ख़तरनाक हो गई हैं कि लोग डिवोर्स लेने पे आमदा हैं। और ये सिचुएशन बिल्कुल ऐसी है जैसा ज्वालामुखी फट रहा है या फटने वाला है। तो रिलेशनशिप्स एक बहुत अहम हिस्सा है हमारी लाइफ का, जिसे हमें हील करना है और हम हील कर सकते हैं Reiki के द्वारा। तो Reiki कैसे काम करती है रिलेशनशिप्स पे, तो इसको ज़रा समझते हैं। हमारा हृदय चक्र होता है चेस्ट के बीचों बीच, ये थ्रोट चक्र है और इससे लगभग इतना नीचे छः इंच के करीब नीचे हमारा हृदय चक्र होता है, हार्ट चक्र होता है, जिससे हम अपने इमोशंस व्यक्त करते हैं। तो कई बार क्या होता है कि हमारे जो हृदय चक्र है उसमें ब्लॉक्स आ जाते हैं, क्योंकि कहीं ना कहीं हम अपनी भावनाओं को सप्रेस करते हैं, जो हमें कहना चाहिए वो हम नहीं कह पाते हैं। तो रिलेशनशिप में जब एक दिन वो बहुत इमोशंस इकट्ठे हो जाते हैं तो एकदम से ज्वार भाटा फट पड़ता है। अंदर के जो इमोशंस हैं, अंदर की जो त्रासदियाँ हैं, अंदर की जो गुस्सा है, अंदर की जो फ्रस्ट्रेशन है, वो हम अचानक दूसरे व्यक्ति पे निकाल देते हैं और बस रिलेशनशिप का खात्मा हो जाता है। तो Reiki कैसे काम करती है? जब हम बैठते हैं और healing करना शुरू करते हैं डिस्टेंट healing सिंबल के द्वारा, और अपने बिलवड को, अपने हस्बैंड को, अपने वाइफ को या अपने किसी मित्र को या माता पिता से भी कई बार रिलेशनशिप ख़राब हो जाते हैं, उनको भी आप healing दे सकते हैं। तो जब हम healing देना बैठते हैं तो हम उस व्यक्ति का ध्यान करते हैं। जब हम उस व्यक्ति का ध्यान करते हैं तो उसका जो सूक्ष्म शरीर है वो हमारे साथ कनेक्ट करता है। एक कह सकते हैं उसकी जो आत्मा है या उसका एनर्जी बॉडी है वो हमसे कनेक्ट कर जाता है। तो जो हमारी एनर्जी बॉडी है और उसकी एनर्जी बॉडी आपस में कनेक्ट कर जाती हैं और हम जो है उसकी एनर्जी बॉडी को healing करते हैं और उसको हम अपनी वाइब्रेशन देते हैं, positive vibration, positive reiki healing और पॉजिटिव एनर्जी देते हैं कि वो हमें क्षमा करे, हमने जो भी उसके साथ गलत करा है, क्योंकि जाने अनजाने में हमने भी गलत किया होता है, हमने भी ऊंचा बोला होता है, हमने भी रिएक्ट किया होता है, हमने भी दूसरे व्यक्ति को हर्ट कॉज किया होता है। तो जब आप एक रिलैक्स्ड वे में इस पॉजिटिव एनर्जी को देते हो कि मैं जो भी मैंने करा बुरा उससे मैं माफ़ी माँगता हूँ, तो वो वाइब्रेशन उसकी ऑरा से लेके उसके माइंड तक पहुँचती है और वो एनर्जी उसके अंदर इकट्ठी हो जाती है और उसको समझ में आने लगता है कि मुझे दूसरे व्यक्ति से पॉजिटिव एनर्जी मिल रही है, दूसरा बंदा मेरे लिए नेगेटिव नहीं रहा है। तो जैसे जैसे आप healing करते चले जाते हैं, दूसरा व्यक्ति आपकी पॉजिटिव वाइब्रेशन रिसीव करता है। वो इसलिए रिसीव करता है क्योंकि इस पृथ्वी पर हम सब एक दूसरे से जुड़े हुए हैं। इस पृथ्वी को या इस ब्रह्मांड को हम कहते हैं यूनिवर्स। यूनी मतलब एक। तो हम सब एक दूसरे से जुड़े हुए हैं, कनेक्टेड हैं, इंटरकनेक्टेड हैं, कोई भी किसी से अलहदा नहीं है, अलग नहीं है। तो आप जिस व्यक्ति का स्मरण करते हैं और उसको healing भेजते हैं तो आपकी वाइब्रेशन, क्योंकि आप यूनिवर्स में हैं, कनेक्टेड हैं, वो भी रिसीव करता है आपकी पॉजिटिव एनर्जी को, वो ग्रहण करता है, क्योंकि अंदर से अचेतन लेवल पे, चेतना के गहरे लेवल पे कोई भी किसी से लड़ना नहीं चाहता। हर व्यक्ति को प्रेम की तलाश है। इस यूनिवर्स को प्रेम की एनर्जी ने ही कनेक्ट कर रखा है। तो जब आप healing में होते हैं तो आप एक अचेतन मन के लेवल पे healing करते हैं, एनर्जी लेवल पे healing करते हैं और आपकी वाइब्रेशन बहुत ही पॉजिटिव होती है और इस पॉजिटिव वाइब्रेशन से कोई भी अछूता नहीं रहता। जो आपकी मित्र हैं या आपकी गर्लफ्रेंड है या आपका पति है या आपकी पत्नी है, वो भी आपसे एक मित्रता या प्रेमपूर्ण संबंध की अपेक्षा ही कर रहा है। तो जब दोनों में से जो भी healing भेजता है, दूसरा व्यक्ति एनर्जी लेवल पे तैयार होने लगता है उस एनर्जी को रिसीव करने के लिए। ये एक लॉ ऑफ अट्रैक्शन भी आप कह सकते हैं, क्योंकि हम सब एक दूसरे से कनेक्टेड हैं। तो जिस व्यक्ति के नाम से हम healing भेज रहे होते हैं वो धीरे धीरे हमारे प्रति पॉजिटिव और रिसेप्टिव होना शुरू हो जाता है healing के ज़रिए। उसको हम पॉजिटिव एनर्जी दे रहे हैं। और जब हम ये वाइब्रेशन देना शुरू करते हैं कि मैं तुम्हें फॉरगिव करता हूँ और तुमसे भी फॉरगिवनेस माँगता हूँ, क्योंकि हम दोनों ने ही एक दूसरे को तकलीफ़ पहुँचाई है अनजाने में, ये हमने जानबूझकर नहीं करा, अनजाने में, इसे हम एफर्मेशन कहते हैं। तो जब हम फॉरगिवनेस की एफर्मेशन करते हैं अपने उस बिलवड के लिए या अपने मित्र के लिए, तो वो एनर्जी रिसेप्टिव मोड में आने लगता है। इस healing को हमने कम से कम 15-20 मिनट से लेके आधा घंटा 11 दिन से 21 दिन ज़रूर करनी होती है। तो रोज़ जब आप कर रहे हो तो धीरे धीरे उसकी जो आउटर लेयर्स हैं, एंगर की, फ्रस्ट्रेशन की, अहंकार की, ईगो की, तो ये एनर्जी उसमें भेदन करना शुरू कर देती है, डिज़ोल्व करना शुरू कर देती है। तो जो पॉजिटिव एनर्जी आप उसके ईगो को भेज रहे हैं तो वो उसके ईगो की लेयर से टकराती है और उसके ईगो को तहस नहस कर देती है। और क्योंकि ईगो के पीछे तो प्रेम, लव, दोस्ती, फ्रेंडशिप, ये वाले इमोशंस छुपे हैं और ये बाय डिफ़ॉल्ट ये अपने आप स्वतः ही परमात्मा ने हमें दे के भेजे हैं, चाहे कोई इससे कितना भी मना करे, बट परमात्मा ने हम सबके भीतर प्रेम की ऊर्जा को भेजा है। तो जब आप पॉजिटिव एनर्जी भेजना शुरू करते हैं तो उसके ईगो को भेदते हैं, उसके अहंकार को तोड़ना शुरू कर देती है Reiki Healing एनर्जी, और वो पेनिट्रेट करती है उसके हार्ट चक्रा में, और हार्ट चक्रा धीरे धीरे मेल्ट डाउन कर जाता है, क्योंकि प्रेम में इतनी गर्मी होती है, इतनी ताकत होती है कि वो पत्थर को भी पिघला सकती है, ये आपने सुना होगा। तो Reiki एनर्जी एक बहुत करुणामय एनर्जी होती है, एक पॉजिटिव एनर्जी होती है। ये आप नोट करना कि आप किसी, किसी भी इनएनिमेट, तभी तो हमारी Crystal Healing काम करती है, क्योंकि जो सो कॉल्ड Crystals होते हैं वो भी तो पत्थर के रूप होते हैं, पर जब हम उनको ऊर्जा देते हैं, एनर्जी देते हैं, तो वो हमारे उससे काम करने लगते हैं, क्योंकि हम उन्हें पॉजिटिव वाइब्रेशन दे रहे हैं, लविंग एनर्जी दे रहे हैं, एक मित्र भावना दे रहे हैं। तो मैत्री प्रेम की भावना जो है उससे इस विश्व में कोई भी अछूता नहीं है। तो Reiki Healing वही आप करुणा, प्रेम, ममता, ये वाली एनर्जी को आप दे रहे हो, तो ये इसने काम करना ही करना है। और मैंने बहुत सारे रिलेशनशिप्स को ट्रांसफॉर्म होते देखा है Reiki Healing से। तो अगर आपके यहाँ भी कुछ ऐसा गड़बड़ चल रहा है, आपकी बहू बेटा के बीच में अनबन है या हस्बैंड वाइफ के बीच में अनबन है, तो आप लोग Reiki Healing फ़ौरन शुरू करें और 21 दिन मैं कहूँगी कि पेशेंटली करें, और आप मिरेकल्स देखेंगे। आप फील करेंगे कि वो व्यक्ति जो है खुद ही आपको कॉल कर रहा है, फॉरगिवनेस मांग रहा है, या वो किसी तरह से थर्ड पर्सन के थ्रू आपसे मिलना चाह रहा है। यहाँ तक कि बहुत ही ख़तरनाक तरीके से डिवोर्स केसेस जो बिल्कुल एंड तक भी पहुँच चुके हैं वो भी सॉल्व हो जाते हैं Reiki एनर्जी से। इसमें इतनी ताकत है। तो बहुत लोगों के डिवोर्स भी जो हैं कैंसिल हुए हैं और पति पत्नी दोबारा से इकट्ठे हो गए हैं। और ये बहुत ही शुभ और बहुत ही प्यारी चीज़ है कि दो लोग आपस में मिल जाएं, उनके संबंध प्रेमपूर्ण हो जाएं, वो इकट्ठे रहें। इससे अच्छा पुण्य का काम क्या होगा। तो आपको अगर Reiki Healing आती है तो आप ज़रूर ऐसे लोगों को भेजें, या जिन लोगों का रिलेशनशिप ख़राब है वो Reiki Healing सीखें। ये 2 दिन का कोर्स है और मैं इसे सिखाती हूँ, ऑनलाइन भी सिखाती हूँ और वीडियो कॉलिंग के थ्रू सिखाती हूँ। तो ये ज़रूर सीखें। आसपास हमारे जितना लोग खुश रहेंगे, रिलेशनशिप्स मीठे रहेंगे, उतने ही इस धरती पे प्रेम और प्रॉस्पेरिटी बढ़ेगा। It is very important. तो आप मेरे नंबर पे कॉल कर सकते हैं 9811142249। तो थैंक यू डियर फ्रेंड्स, और प्लीज़ कमेंट्स में ज़रूर लिखें ये वीडियो आपको कैसा लगा, ताकि मैं आपके लिए और अच्छे अच्छे वीडियोस लाऊं। धन्यवाद, थैंक यू, बाय।